hello मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने चैनल पर। और मैं यही दुआ करता हूँ कि आप और आपका परिवार खुश है, सुखी है, सेहतमंद है। आज के वीडियो में रिव्यू करेंगे हम Patel neck unisex apparel spray का। दोस्तों, इस परफ्यूम की रिक्वेस्ट आई थी इसी चैनल पर हमारे एक दोस्त की, और मैं आज उन्हें इस वीडियो के थ्रू thanks करूंगा कि उनकी वजह से मुझे एक बेहतरीन फ्रेग्रेंस मिली अपनी परफ्यूम लाइब्रेरी में ऐड करने के लिए। रिव्यू में हमेशा की तरह एक नज़र डालेंगे पैकिंग और बॉटल डिज़ाइन पर, और बात करेंगे नोट प्रोफाइल, performance, यूजेज, किस एज ग्रुप के लिए सही है और किस सीजन में बेस्ट सूटेड है। अगर आपको ऐसे ऑनेस्ट कंटेंट पसंद आए तो रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि यूट्यूब का एल्गोरिथम इस वीडियो को और लोगों तक भी पहुंचाए। आउटर पैकिंग की बात करें तो दोस्तों, ये मेरे पास आप देख रहे हैं ट्रांसपोर्ट से थोड़ा सा बॉक्स डैमेज हो गया है इसका, लेकिन आ, सामने की तरफ पटेल नेक का नाम है, बीच में एक ग्राफिक्स दे रखा है इन्होंने, और नीचे की तरफ एपरल स्प्रे लिखा हुआ है। बैक साइड पर पटेल परफ्यूमरी प्रोडक्ट्स लिखा हुआ है। कुछ कॉमन इंफॉर्मेशन एलिमेंट्स हैं जैसे ingredient, caution, manufacturing, marketed by. इसकी क्वांटिटी 50 ml है, प्राइस चार सौ दस रुपये, एक बैच नंबर, मैन्युफैक्चरिंग डेट मिलती है। परफ्यूम की शेल्फ लाइफ 36 मंथ्स या तीन साल है। नीचे दोस्तों देखें तो एक काफ़ी बोल्ड गारंटी लिखी हुई है, long lasting fragrance also after washing the clothes. इसके बारे में मैं आगे बात करूंगा। और दोस्तों ये अगर आप Amazon पर लेंगे तो या तो 410 की या 400 कुछ इतने की मिलती है, ज़्यादा इसमें हैवी डिस्काउंट मैंने नहीं देखे। अगर आप इनकी वेबसाइट पर जाएंगे तो शायद ये आपको थोड़े से अच्छे डिस्काउंट पे मिल सकती है, 360 के आसपास की भी मिल जाती है कभी कभी। बॉक्स को देखें तो सिंपल सा बॉक्स है जैसे इंडियन परफ्यूम्स होती हैं, और थोड़ा देखिए इसमें जेन्युइन दिखाने के लिए ये जो है पूरा का पूरा बॉक्स जो है ये पटेल नेक की सिग्नेचर के साथ है। अंदर जो रैपिंग है इसके वो सिंपल सी है काफ़ी, और ये जस्ट इंश्योर करता है परफ्यूम जो है वो डैमेज ना हो ट्रांसपोर्ट में। और मेरे पास ये परफ्यूम एकदम सही सी आई थी। परफ्यूम बॉटल की बात करें तो सिंपल सी है देखने में, सामने की तरफ वही सब डिटेल्स हैं जो बॉक्स के आउटर पैकिंग पर मिलती है। बॉटल की पीछे की तरफ एक अट्रैक्टिव डिजाइन है, ग्लास में जैसे रिप्स बना रखी हूँ। मैंने काफ़ी अलग डिज़ाइन की परफ्यूम बॉटल्स देखी हैं और ये बॉटल का डिज़ाइन एकदम अलग है। कैप इसकी प्लास्टिक की ज़रूर है लेकिन ग्रिप काफ़ी अच्छी है। इस पर पटेल परफ्यूम लिखा हुआ है इसकी रिंग पर। इसका एटमाइजर प्लास्टिक का है लेकिन अच्छी क्वालिटी का है, अच्छी क्वांटिटी रिलीज करता है जूस की और लीक नहीं करता। और 50 ml की बॉटल में इस एटमाइजर के साथ आपको अराउंड 400 स्पेस आराम से मिल जाते हैं। आइए दोस्तों इसकी फ्रेग्रेंस समझें। फ्रेग्रेंस अच्छी है, बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं है, माइल्ड है, लेकिन बहुत माइल्ड भी नहीं है, ठीक ठाक स्ट्रेंथ है इसकी। और ये एक अच्छी सिट्रस बेस्ड फ्रेग्रेंस है। इसमें आपको लैवेंडर, ओक मॉस, बर्गमो का ब्लेंड मिलता है जो इसको एक फ्रेश सिट्रसी स्वीट फ्रेग्रेंस बनाती है। performance की बात करें तो ये परफ्यूम कमाल की लॉन्जिविटी लेकर आती है। इसकी performance इतनी बढ़िया है कि कपड़ों को धोने के बाद, धूप में सुखाने के बाद भी ये फ्रेग्रेंस नहीं जाती। ये मैंने खुद नोटिस किया था जब मैंने अपनी एक टी शर्ट में इसको लगाया, फिर उसको धोने डाला और धुलने के बाद जब वो टी शर्ट फिर से पहनी तो ऐसा लगा जैसे मैंने उसे धोने ही ना डाला हो। लेकिन दोस्तों इस अच्छी performance के पीछे का रीज़न है कि इस परफ्यूम में ऑयल बेस्ड है। ये देखिए मैं आपको अपनी स्किन पे इसको स्प्रे करता हूँ और जब आप बाकी परफ्यूम के साथ कंपेयर करेंगे तो आप नोटिस करेंगे कि इसमें एक ऑयली बेस है।
ये जहाँ इसकी एडवांटेज है, क्योंकि यही चीज़ हमें इत्र जो अतर होते हैं उनमें भी देखने को मिलता है, जो सिंथेटिक हो या ऑर्गेनिक हो, जो ऑयल से बने हुए होते हैं उनमें अल्कोहल नहीं होता, तो उनकी लॉन्जिविटी अच्छी होती है। लेकिन साथ ही दोस्तों इसमें एक डिसएडवांटेज भी है कि कुछ कपड़ों पर ऑयली स्टेन्स छोड़ देती है ये परफ्यूम। ये स्टेन्स परमानेंट नहीं होते, लेकिन दो तीन धुलाई लगती है इन स्टेन्स को हटाने में। ऐसे में अगर आप ये फ्रेग्रेंस यूज़ करें तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप इसको इनर क्लोथ्स में लगाएं या अपने जिस कपड़ों पर लगाने जा रहे हैं उस पर एक पैच टेस्ट ज़रूर करके देख लें। और दोस्तों ये अपैरल परफ्यूम ज़रूर है, लेकिन मैंने इसको स्किन पर भी लगाया और स्किन पर ये एकदम सेफ थी, कोई इरिटेशन नहीं करती है और लॉन्जिविटी इसकी और बढ़ जाती है। यूजेज की बात करें तो ये फॉर्मल और कैजुअल ओकेजन्स में सही रहेगी। कंपनी का दावा है कि ये for both men and women है, ये एक यूनिसेक्स फ्रेग्रेंस है। एज की बात करें तो कॉलेज गोअर्स से लेकर के ऑफिस गोअर्स में कोई भी इसको यूज़ कर सकता है, लगा सकता है। और सीजन की बात करें तो ये आप हर सीजन में यूज़ कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों वीडियो को एंड तक देखने के लिए। परफ्यूम से रिलेटेड अपने सवाल मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, अपना और अपनों का ख्याल रखें और महकते रहें अच्छी खुशबू और अच्छे विचारों से। Thank you and have a nice day.